नमस्कार, स्वागत है आपका और गणेश चतुर्थी की आपको बहुत बहुत बधाई। आशा है कि आप सब भी अच्छे होंगे। तो इस बार हम लोग थोड़ा सा अलग करने वाले हैं, जो हम एनालिसिस चार्ट से शुरू करते थे इस बार थोड़ा सा अलग होगा एनालिसिस। आपको दिखाएंगे कि कंपनी का बिजनेस क्या है और कितना बड़ा स्केल है बिजनेस का। जी, तो आशा है कि आपको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी। मैं एक बार स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। जी, तो <clears throat> ये कंपनी का बिजनेस है। India's first 8 lane extra dose cable stayed bridge built in 33 months. देखिए कितना बड़ा ब्रिज है, सिर्फ 33 महीने में, 33 मंथ्स में बनाया है कंपनी ने। ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे, ये मेरे घर के पास है, मैंने भी कभी काफी यूज किया, बहुत अच्छी क्वालिटी से बना हुआ है ये भी। रेलवे ओवरब्रिज 100 दिन के अंदर बनाया है। और ब्रिज है रिवर, रिवर के ऊपर ब्रिज। तो इसी तरह के बड़े-बड़े लार्ज स्केल वाले जो <clears throat> प्रोजेक्ट्स होते हैं कंपनी लेती है। तो ये तो पता चल ही गया कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है। तो अपना पुराना तरीका इस्तेमाल करते हुए वापस चलते हैं चार्ट्स पे, इसको करते हैं यहाँ से बंद और देखते हैं चार्ट्स पे क्या हो रहा है। तो स्वागत है आपका एक बार फिर <clears throat> फाइव सर्कल प्राइवेट लिमिटेड के वीडियो एनालिसिस में। मेरा नाम शरद है। तो हम आज बात करने जा रहे हैं अशोका बिल्डकॉन के ऊपर। इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है। <clears throat> आपने, अ, पीछे काफी दिनों में ये ध्यान दिया होगा कि हम पीएसयू सेक्टर पे काफी बुलिश थे, हम रियलिटी पे भी काफी बुलिश थे हैं, और हम इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी काफी बुलिश थे। तो, अ, पीएसयू बैंक्स की और पीएसयू कंपनीज की तो हमने काफी वीडियोस अपलोड किए, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर की कोई खास वीडियोस हमने नहीं दिखाई थी। तो आज अच्छा मौका है, तो हम, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी का एनालिसिस करते हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं। बहुत सिंपल रखेंगे, इजी रखेंगे, आप लोगों को समझ में आएगा, आप एंजॉय भी करेंगे। जी, तो ये मैं इसको मंथली में कन्वर्ट कर देता हूँ। मंथली चार्ट है लॉग स्केल पे, और सिंपल सिंपल दिखाते हैं आपको कि ये चैनल्स काम कर रहे हैं। अब आप ध्यान देंगे तो सारे के सारे जहां भी लो पोलैरिटी वाले रीजन्स हैं वो सब कवर हो गए इस एक चैनल में। आप देखिए यहाँ पे तीन बार रेजिस्ट, तीन चार बार रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे support plus law of polarity और रेजिस्टेंस हर एक चीज थी। ये भी लो पोलैरिटी जोन है, ये भी एक लो पोलैरिटी जोन है, बहुत ही शानदार, और ये भी नीचे सपोर्ट जोन है, और ये भी सपोर्ट जोन है। तो चैनल ने पूरी तरह से कवर कर लिया है पूरे स्टॉक के मूवमेंट को। तो बहुत इजी है, कुछ ऐसा आपको अभी तक कुछ ऐसा मुश्किल नहीं दिखा, और इजी रखने का ही हमारा उद्देश्य है अभी तक। ठीक है, इस पे वापस बाद में आएंगे। तो यहाँ पे आप ये लेके चलिए कि अभी ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ऐसा है या रेजिस्टेंस को तोड़ दिया है, वो हम आगे जाके देखेंगे। यहाँ पे एक सपोर्ट जैसा दिख रहा है 80 रुपीज के आसपास। ठीक है, अभी के लिए इतना ही देखते हैं।
आगे देखते हैं कि जो ऊपर ये सब हुआ था इसमें कुछ पैटर्न भी बना था या उसके टारगेट्स भी आए थे, तो ये देख लेते हैं। तो ये एक नेकलाइन है पैटर्न की और ये पैटर्न का टारगेट था। तो एग्जैक्टली जो प्राइस नीचे आए उनको मैच किया है, तो पैटर्न ने परफेक्टली काम किया था। इसको भी हटा देते हैं, ठीक है। अभी चलते हैं वीकली चार्ट पे और वो भी चलते हैं लीनियर स्केल में कि अभी क्या चल रहा है स्टॉक में, अभी हमारे लिए क्या-क्या है। तो आप एक चीज उस जो मैं पैटर्न बताऊं उससे पहले आप देखिए कि स्टॉक का नेचर क्या है, कि स्टॉक काफी दिन होता है Rangebound रहता है और Rangebound की जब Rangebound वाला जब जो पैटर्न है या जो भी वो स्थिति है उसको तोड़ता है तो काफी अच्छा मूवमेंट आता है ऊपर की तरफ। आप ये देखेंगे यहाँ से इस, इस जगह से 2013 में इस जगह से यहाँ तक एक बार में काफी ऊपर गया है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक ऊपर तेज गया है, यहाँ से ये ऊपर गया है तेज ट्वेंटी ट्वेंटी के फॉल के बाद, और उसके बाद फिर Rangebound हो गया। तो Rangebound होता है, फिर उसके बाद अच्छा चलता है, स्टॉक का नेचर है। और प्रॉब्लम क्या आती है स्टॉक में, क्या दिख रहा है कि 2018 के आसपास जो हाई था दैट वाज अराउंड 195। तो 195 का हाई बनाने के बाद अभी नीचे ही नीचे चल रहा है। तो लोगों का जो ऐसे में रिटेलर्स हैं जो ऊपर फंस गए वो बड़े परेशान हो जाते हैं और कुछ भी उनको प्राइस थोड़ा सा भी ऊपर अप्रिशिएट होता दिखता है तो निकल जाते हैं। लेकिन जो बड़ा पैसा है इसी टाइम आता है, हम एग्जिट्स कर एग्जिट करते हैं और जो बड़े प्लेयर हैं वो एंट्री करते हैं, ठीक है। तो एक तो ये बात हो गई, और दूसरा फिर ये देख लेते हैं कि अभी जो हम पैटर्न की बात कर रहे थे कि उसमें क्या है। चलिए हमने इसको लीनियर कर लिया है, लीनियर पे अब आप ध्यान देंगे तो बड़ा सीधा सीधा सा एक सपोर्ट दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद में एक ये रेजिस्टेंस दिख रहा है और ऐसा लग रहा है कि वीकली चार्ट पे रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया, ब्रेकआउट आ गया है, ठीक है। अब रेजिस्टेंस कब से है? लगभग 2019 से है, मतलब 4 साल हो गए हैं, 4 साल का रेजिस्टेंस तोड़ा इसने। तो ऐसा हो सकता है कि ये प्राइस यहाँ के बाद नीचे आए ही ना। तो बहुत अच्छी जगह पे आप अभी भी बाय कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर लेवल पे ही नीचे आता है और आपको 80 रुपीज के आसपास मिलता है जो ये सपोर्ट पे यहाँ पे दिख रहा है, तो वहां पे भी बाय कर सकते हैं और ज्यादा बाय कर सकते हैं। पर च-, आने के चांस कम है क्योंकि अच्छा खासा पैटर्न बना हुआ है और अच्छा खासा ब्रेकआउट आया है पैटर्न में। अ, ये आपको याद हो 80 रुपीज मैंने आपको, अ, जब मैंने ये पैन-, पैरेलल चैनल दिखाए थे उसमें भी ये सपोर्ट आ रहा था। तो मैं यहाँ पे हमारा काम इसमें खत्म हो गया कि रेजिस्टेंस सपोर्ट है, ब्रेकआउट आ गया है, रीटेस्ट भी हो गया है। बाय चांस अगर नीचे आता तो आपको और ज्यादा खरीदना है, अदरवाइज आप यहाँ पे भी खरीद सकते हैं। मैं आपको फिर से, अ, ये हटा देता हूँ और फिर से रिविजिट कराता हूँ लो चार्ट पे, और मंथली में ही चलते हैं हम, ज्यादा इजी रहता है। ऑटो कर लेते हैं।
जी, और फिर से आपको ये दिखाता हूँ चैनल्स। बड़ा सीधा सा है। पहला टारगेट आपका 165, सेकंड टारगेट आपका 250, उसके बाद एक टारगेट आपका आता है 375 के आसपास, 375, 380, ठीक है। तो अच्छे टारगेट हैं स्टॉक के। और बीच बीच में छोटे मोटे रेजिस्टेंस आते हैं, उनकी तरफ आपको देखना नहीं है। और काफी मतलब पूरा जो स्टॉक है इस चैनल के थ्रू पूरा का पूरा वैलिडेट होता है कि सारे के सारे उसकी मूवमेंट जो है उसका लो पोलैरिटी, सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस सारे के सारे इसी चैनल से ही कवर हो जाते हैं। इस चैनल को अगर मैं आपको वीकली पे दिखाऊं तो ऐसा दिखता है, और बस थोड़ा सा यही डिफरेंस है कि लीनियर में थोड़ा सा ज़्यादा कंफर्ट आता है हमें कि पर्टिकुलर अभी क्या चल रहा है उसके हिसाब से, और अभी जो करंट पैटर्न है। तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छी बैट हो सकती है, या तो यहीं पे बाई कीजिए और नीचे आता है 80 के आसपास मिलता है तो और ज़्यादा बाई कीजिए और ऊपर की तरफ देखिए, क्योंकि मुझे लगता है कुछ ऐसा लगता है कि इसमें अब इंतजार वाला जो टाइम था वो खत्म हो गया और स्टॉक ने जो Rangebound सिचुएशन थी उसको तोड़ा है। और सबसे बड़ी बात है डेली का स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, वीकली का स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, मंथली का स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, तो सब जगह पॉजिटिव ही है, तो फिर हमें देर नहीं करनी चाहिए और इसको बाय करना चाहिए। तो जाने से पहले मैं एक छोटा सा डिस्क्लोजर दे दूं कि हम सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं है, तो कोई भी ट्रेडिंग रिलेटेड फैसला लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें और यूट्यूब पे कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करें और फॉलो करें, लाइक करें और बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। आपको इस वीडियो पे कोई क्वेरी है या कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई या मेरा कुछ बताया हुआ कुछ ऐसा लगा कि जो नहीं मैच हो रहा है या मुश्किल लगा आपको, आप बताइए, तो हम उसको सुधारने की कोशिश करेंगे। और जैसे एक व्यूअर ने बोला था कि आपकी वीडियोस काफ़ी डार्क रहते, तो इस बार हमने वाइट बैकग्राउंड करके थोड़ा आसान करने की कोशिश की है। अब बताइए आपको कैसा लगा। तो यहीं पे बंद करते हैं, समाप्त करते हैं। Thank you, bye bye.